वेल्कम तो माई यूटूब चैनल लक्षमी किचन अनिक्टो है गाईज आज हम आज का जो टॉपिक है वह है चंपा पे क्योंकि आज ममा चंपा का जो यह प्लांट है चंपा फ्लावर होता है उसका प्लांट है यह बहुत मोटा होता है और इसमें चार कई गमले कई टाल ऐसे और यह मतलब ग्रोव कर दिया है क्मा इसको बड़े गमले में सिट करें क्योंकि यह बहुत फैट होता है इसाथा है तो इसमें तक इतना अच्छा इसमें रूट निकला है हां रोग करते हैं दो मंत पहले का ना है अ कुर्ण भी मित्ती है इसमें सडी गली गुब एक इसमें चीकू है ये वाला ये तुलसी जिए और ये जो आपको दिखे रहा है नेबु कंटी नेबु की दमांगे filled किम बालाpress भूल्हक मुपनांइ तर्फ मिपके मी वहालाता है हर महिं अन्थ मुए सालन गा मिरता ऑब प्रक दूसरे किसी चोटे एक मन्त होगा है एक मन्त में हाँ जर्मिन इसन इसका हो गया है तो अच्छे से इसमें हम इसको सिप्ट कर देंगे और जब एक दो पतियां और निकल जाएगा तब इसमें हम खा दी और इसमें एड़ करेंगे इसको लगा करके और पानी डाल देंगे जब और पतियां निकलेंगी तब ना हम एक दो मन्त हो जाएगा उसकी बाद इसमें हो गोबर का ही खार डालेंगे ज्यादा कुछ हो इसमें दीखे फ्रेंट से अच्छे से हो रहा है यहां पर देखें इसमें नौर्मली गार्डन का मिट्टी है तो यहां पर हो रहा है आधत हो गया थोड़ा थोड़ा था बचा आया भी करना तो हम पूरी अच्छे तरीकी से हो जा रहा है तो मैं आध करी भातें फ्रेंट्स अर इसमें हम अच्छे से पानी अच्छे साइड से देंगे ताकि हमारी प्लांट पे डाइरेक्ट जड़ पे ना पड़ें फ्रेंट्स इसका कटिंग लगाने का बहुत अच्छा तरीका है कटिंग लाएं और दू-तीन दिन च्छाओं में सुखा के तब इसका कटिंग लगाने तब जाके अच्छे से ग्रोग कर द कटिंग में हमेशा यह वाला पॉर्ट रहना चाहिए क्योंकि बीच का पारट नहीं ग्रो करता है क्यों लेए उपर का पार्ट ग्रो करता है दो-तीन दिन जब इसको छाओं में सुखाएंगे तब ही यह ग्रोग कर पाएगा लगाने में सक्सेज हो पाएगा मैंने इसको इ वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और निचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीज़ेगा कि कैसा लगा हम और लेकर आएंगे स्कूल से और उस कटिंग पर वीडियो डालेंगे तो के फ्रेंड्स थैंक यू बाबाई